तो दोस्तों, इस हेयर स्टाइल को बनाने के लिए सबसे पहले आप क्या करेंगे, बॉक्स सेक्शन निकालेंगे। जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं, हमने यहाँ पे बॉक्स सेक्शन निकाला है। और बॉक्स सेक्शन निकालने के बाद इस सेक्शन को हम रबर बैंड की हेल्प से यहाँ पे पोनी बना लेंगे। जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं वीडियो में, ठीक ऐसे ही आप पोनी बना लेंगे। और पोनी बनाने के बाद आप यहाँ पे लेयर को क्रिएट करेंगे। जैसे कि अभी आप देख रहे हैं वीडियो में, फिंगर टिप का इस्तेमाल करते हुए हम यहाँ पे लेयर क्रिएट कर रहे हैं। तो ऐसे आप यहाँ पे फिंगर टिप का इस्तेमाल करते हुए यहाँ पे लेयर बनाएंगे। और दोस्तों, जब आप पोनी बनाएंगे तो पोनी बिल्कुल टाइट नहीं बनानी है, नहीं तो लेयर ईजिली निकलेगा नहीं। जैसे कि आप फिंगर टिप का इस्तेमाल करते हुए लेयर बनाएंगे तो ईजिली पुल आउट नहीं होगा। तो इसलिए आप नॉर्मली उसको रबर बैंड की हेल्प से आप उसको पोनी बनाएं, ज़्यादा टाइट ना करें। और लेयर बनाने के बाद आप स्ट्रॉन्ग हेयर स्प्रे जो यूज़ करेंगे, स्ट्रॉन्ग वाला स्ट्रॉन्ग वाला हेयर स्प्रे यूज़ करना है। और मैं जो स्प्रे यूज़ कर रहा हूँ सॉस्को कंपनी का टाफ्ट हेयर स्प्रे यूज़ कर रहा हूँ, फाइव नंबर होल्ड, तो आप ये यूज़ कर सकते हैं। और अभी आप देख पा रहे हैं जहाँ हमने रबर बैंड लगाया हुआ था वहाँ पे हमने एक सेक्शन निकाला है और सेक्शन को निकालने के बाद रबर बैंड के ऊपर हम यहाँ पर रैप कर रहे हैं। तो ऐसे आप उसको रैप कर लेंगे, जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं वीडियो के अंदर। और जब भी आप लाइंस बनाएंगे, जैसे कि अभी आपने फ्रंट में देखा हम लाइंस बना रहे थे, तो डिस्टेंस को आप मेंटेन करके रखें, बिल्कुल पास में आप लाइंस ना बनाएं, थोड़ा सा गैप होना चाहिए। उसके बाद आप देख पा रहे हैं हमने यहाँ पे सेक्शन निकाला है। ठीक ऐसे सेक्शन आप दूसरी तरफ भी निकालेंगे। तो ये हमने एक और सेक्शन निकाल लिया दूसरी साइड का। अब ये दोनों सेक्शन को हम अच्छे से कोम करेंगे। तो अच्छे से कोम करना है। कोम करने के बाद दोनों सेक्शन को हमने एक साथ ले लिया है और दोनों को अच्छे से कोम करने के बाद हम रबर बैंड की हेल्प से यहाँ पे एक और पोनी बनाएंगे। और जैसे कि मैंने आपको बताया था, रबर बैंड की हेल्प से जब आप पोनी बनाएंगे तो बिल्कुल टाइट नहीं बनाना है, क्योंकि आप जब लाइंस बनाएंगे, जब आप हेयर को पुल आउट करेंगे लाइंस बनाने के लिए, तो वो ईज़िली नहीं निकल पाएगा। इसलिए आप ख़ास तौर पर ध्यान रखें कि ज़्यादा टाइट पोनी नहीं बनानी है। अब आप देख पा रहे हैं हम यहाँ पर लाइंस बना रहे हैं फिंगर टिप का इस्तेमाल करते हुए और गैप भी मेंटेन करके रख रहे हैं। ज़्यादा बिल्कुल पास में नहीं निकालना है, नहीं तो लाइंस का बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा। और दोनों साइड लाइंस बनानी है, जिससे कि अभी आप देख पा रहे हैं वीडियो में। या हमने वन साइड बना दिया लाइंस। और जो स्प्रे मैं यूज़ कर रहा हूँ सॉस्को कंपनी का टाफ्ट है स्प्रे यूज़ कर रहा हूँ, फाइव नंबर होल्ड। तो जब भी आप लाइंस बनाएंगे तो आप उसको अच्छे से होल्ड करने के लिए स्प्रे यूज़ करेंगे और रिक्रिएट ज़रूर करें। जब भी आप स्प्रे करें तो दोबारा से आप फिंगर टिप का इस्तेमाल करते हुए रिक्रिएट करें, ताकि जो स्प्रे है वो अच्छे से लाइंस के ऊपर लग जाए और वहाँ पे होल्ड हो जाए।
उसके बाद से आप देख पा रहे हैं दूसरी तरफ भी हम सेम ऐसे ही फिंगर टिप का इस्तेमाल करते हुए लाइंस बना रहे हैं। तो ठीक ऐसे ही आप लाइंस बनाएंगे। और जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया कि गैप को मेंटेन करके रखना है, बिल्कुल पास नहीं बनाना है लाइंस को। अगर आप पास बनाएंगे तो आपस में मर्ज हो जाएगा और लाइंस का आपको पता नहीं चलेगा, तो इसलिए गैप को मेंटेन करके रखना है। और उसके बाद से आप स्ट्रॉन्ग हेयर स्प्रे यूज़ करेंगे। और दोस्तों जब भी आप स्प्रे यूज़ करें तो आप ख़ास तौर पर ध्यान रखें कि जहां आपको चाहिए कि यहाँ पे अच्छे से हमने क्रिएटिव वर्क किया हुआ, तो वहाँ पे आप क्या करेंगे, स्ट्रॉन्ग वाला हेयर स्प्रे यूज़ करेंगे। कोई नॉर्मल हेयर स्प्रे आप यूज़ करेंगे तो जो आपका क्रिएटिव आर्ट होगा वो अच्छे से काम नहीं कर पाएगा और आपका जो जैसे कि आपने लाइंस बनाया हुआ वो थोड़ी देर बाद क्या होगा, आपस में मर्ज हो जाएगा और पता भी नहीं चलेगा कि आपने कोई लाइंस बनाया हुआ है। अभी आप देख पा रहे हैं पोनी हमारी ऊपर और एक नीचे दो पोनी थी। अब हम क्या कर रहे हैं, इसके अंदर से ऊपर वाला जो सेक्शन से हम लेयर ले रहे हैं वो नीचे की तरफ लेके आएंगे और नीचे का जो पोनी का लेयर लेंगे वो ऊपर की तरफ रखेंगे। नीचे जो मेरी फिंगर है आप देख पा रहे हैं, तो नीचे से जो पोनी से हेयर ले रहा हूँ वो ऊपर की तरफ रख रहा हूँ। और बेसिकली हमने यहाँ पर करना यह है कि आप क्रिस क्रॉस करेंगे, नीचे पोनी का ऊपर की तरफ और ऊपर पोनी का नीचे की तरफ लेके आएंगे। और नीचे वाले पोनी के जब सारे सेक्शन हो जाएंगे तो रबर बैंड की हेल्प से आप उसको पोनी बना लेंगे। तो यहाँ पे हमारी वीडियो हमारी रुक गई थी, इस वजह से शूट नहीं हो पाया। अब जो नीचे सेक्शन होगा उसके अंदर हम करेंगे तो आपको ईजिली समझ आ पाएगा कि एक्चुअली हम हमने किया क्या था। तो अभी हमने जैसे हमने पहले ऊपर वाले सेक्शन में हमने दोनों साइड से जो सेक्शन लेके बनाया हुआ था, ठीक वैसे दोनों साइड से सेक्शन लेके अब हम यहाँ पे पोनी बना रहे हैं। ठीक ऐसे ही आपको पोनी बना लेना है जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं। और दोस्तों हेयर स्टाइलिंग से रिलेटेड अगर आपको कुछ भी पूछना हो तो आप हमारे दिए गए नंबर पे कॉल या व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं। हमारा नंबर है double nine double one four one eight three four seven, screen पे आ रहा है। तो आप इसी नंबर पे हेयर स्टाइलिंग से रिलेटेड आपको जो पूछना हो पूछ सकते हैं। और जैसे कि आप देख पा रहे हैं हम यहाँ पे लाइंस बना रहे हैं, जैसे हमने ऊपर सेक्शन में बनाया हुआ था, ठीक ऐसे आप यहाँ पे लाइंस बनाएंगे और स्प्रे आप यूज़ करेंगे ताकि जो आपने लाइंस बनाया हो वो अच्छे से होल्ड हो जाए और आपने जो क्रिएटिव आर्ट कर रखा है वो ख़राब ना हो, इस वजह से आप स्ट्रॉन्ग हेयर स्प्रे यूज़ करेंगे। और जब भी आप लाइंस के ऊपर स्प्रे यूज़ करते हैं तो आप रिक्रिएट ज़रूर करें ताकि जो स्प्रे हो वो अच्छे से आपके लाइंस के ऊपर लग जाए और वो अच्छे से वर्क करे स्प्रे। अब दूसरी साइड आ गए तो दूसरी साइड भी हमने सेम ऐसे ही लाइंस बनाना है। और जैसे कि मैंने आपको बताया था कि जब भी आप पोनी बनाएं तो बिल्कुल टाइट नहीं बनानी है, नॉर्मल रखना है। अगर टाइट बना लेंगे तो जैसे कि आप देख पा रहे हैं लाइंस बनाने के लिए हम हेयर को पुल आउट कर रहे हैं तो वो अच्छे से पुल आउट नहीं होगा और क्या होगा कि काफ़ी ज़्यादा हेयर एक्स्ट्रा निकल जाएंगे। तो इस चीज़ का ख़ास तौर पर ध्यान रखें, नॉर्मली आप उसको टाइट करें, ज़्यादा टाइट ना करें।
अब हमने पहले क्या कि जैसे ऊपर की तरफ हमारा वीडियो तो रुक गया था, अब नीचे की तरफ हमने वही करना है। नीचे पोनी का जो आप सेक्शन ले रहे हैं, जैसे कि मैंने सेक्शन लिया, वो ऊपर फिंगर की तरफ रखेंगे और जो ऊपर पोनी से जो हम लेयर ले रहे हैं, आप ये, आपने ये देखा, और इसको नीचे की तरफ लेके आएंगे। तो बेसिकली हमने यही करना है कि क्रॉस, क्रिस क्रॉस करना है, नीचे वाला सेक्शन को ऊपर की तरफ रखना है और ऊपर वाले सेक्शन को नीचे की तरफ करना है। तो ये हमने सेक्शन ले लिया और इसको हम रखेंगे नीचे। तो ऐसे ही करते जाएंगे। तो ये नीचे से हमने एक और सेक्शन निकाला और इसको रखा है ऊपर, और ऊपर वाले सेक्शन को हमने लिया और इसको नीचे की तरफ अच्छे से कोम करेंगे और इसको नीचे की तरफ लेके आएंगे। और दोस्तों आपको अच्छे से समझ नहीं आ पा रहा है तो एक दो बार वीडियो को देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ आ, आ जाएगा, और आप इसको प्रैक्टिस करेंगे तो प्रैक्टिस में और भी ज़्यादा डिटेल में आपको अच्छे से समझ आ पाएगा। और उसके बाद भी अगर आपको कुछ समझ नहीं आता, कुछ प्रॉब्लम होती है, तो आप मेरे को व्हाट्सअप कर सकते हैं पूछने के लिए कि आप जो भी आपको प्रॉब्लम हो रही होगी हेयर स्टाइलिंग से रिलेटेड, तो आप मुझ, मुझ, मुझे व्हाट्सअप करके पूछ सकते हैं। तो नीचे पोनी का जो सेक्शन आप ले रहे हैं वो ऊपर की तरफ लेके आएंगे और ऊपर वाली पोनी का जो सेक्शन ले रहे हैं वो नीचे की तरफ लेके आएंगे। तो हमने ठीक यही करना है, क्रिस क्रॉस करना है, नीचे का ऊपर और ऊपर का नीचे करना है। दोस्तों आप सभी को पता है यूट्यूब पे हमारी ओनली वीडियोस आती है, मगर फेसबुक इंस्टाग्राम पे हमारे हेयर स्टाइलिंग की फ़ोटोज़, क्लासेस के अपडेट आते रहते हैं। तो मैं चाहूँगा आप वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हैं, हमारे सेम इसी नाम से magic techniques by Chandra Prakash Patel के नाम से फॉलो कर सकते हैं। स्क्रीन के ऊपर नाम आ रहा है तो इसी नाम को जस्ट आप आ, सर्च बॉक्स में डाल के आप फॉलो कर सकते हैं। अभी आप देख पा रहे हैं जो नीचे वाला सेक्शन था उसके अंदर हम रबर बैंड की हेल्प से यहाँ पे पोनी बनाएंगे। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि पोनी आप यहाँ पे बिल्कुल टाइट नहीं करना है, नॉर्मल रखना है। तो हमने यहाँ पर पोनी बना लिया है। अब उसके बाद से हम यहाँ पे जो लाइंस बनी हुई हैं इसके अंदर ठीक उसी को पुल आउट करेंगे, बाहर की तरफ निकालेंगे। बेसिकली ये हो, हो क्या रहा है कि ऊपर की जो लेयर थी उसको हम नीचे की तरफ लेके आए थे, उसी को ही हम यहाँ पे पुल आउट कर रहे हैं। अब रबर बैंड की हेल्प से हमने उसको रबर से हमने वहाँ पे पोनी बना लिया है। तो अब लाइंस हमारी इजीली दिख रही है, जिसकी वजह से हम उसी, उसी लाइंस को पकड़ के पुल आउट कर रहे हैं। तो हमारा यहाँ पे एक स्टाइल बन रहा है। उसके बाद से आप स्प्रे यूज़ करेंगे। स्प्रे आप स्ट्रॉन्ग वाला हेयर स्प्रे यूज़ करेंगे।
और दोस्तों हमारी दिल्ली और कोलकाता में भी क्लासेस होती रहती है, तो आप अगर आप दिल्ली से हैं या फिर कोलकाता से हैं तो आप आ, क्लासेस के लिए आप दिए गए नंबर पर कॉल या व्हाट्सअप करके क्लासेस की डिटेल ले सकते हैं। और हमारे बांग्लादेश में भी क्लास होने वाली है, अगर आप बांग्लादेश से ये वीडियो देख रहे हैं तो उसकी भी क्लास के लिए आप हमें कॉल या व्हाट्सअप करके डिटेल ले सकते हैं। अब दोबारा से हमने एक और सेक्शन लिया है और इसके अंदर भी हम पोनी बना रहे हैं। तो ये हमने पोनी बना लिया है और इसके अंदर भी हम लाइंस बनाएंगे फिंगर टिप का इस्तेमाल करते हुए। तो ये लाइंस बना रहे हैं हम, तो ऐसे लाइंस बनाना है। और दोस्तों बेसिक चीज़ों के ऊपर भी हमने काफ़ी सारी वीडियोस बनाया हुआ है। हेयर स्टाइलिंग में कौन से कौन से प्रोडक्ट यूज़ होते हैं, फेस शेप के हिसाब से आपको कैसे हेयर स्टाइलिंग करनी चाहिए, और अगर आप मार्केट में मशीनें परचेस करने जा रहे हैं तो आपको क्या चीज़ देख के मशीनें परचेस करनी चाहिए, या फिर अगर आप डमी परचेस करने जा रहे हैं तो आपको क्या चीज़ देख के डमी परचेस करनी चाहिए। अगर आपके पास डमी है और आपको नहीं पता उसको कैसे मेंटेन करना है, कैसे वॉश करना है, तो उसके ऊपर ये सेपरेट वीडियो बनाया हुआ है और इसी चैनल के ऊपर अपलोड है, तो आप देख सकते हैं। तो जैसे कि अभी आपने देखा हमने नीचे वाले सेक्शन में भी हमने लाइंस बना दिया है। अब ठीक वही करेंगे जैसे हमने पहले किया था। नीचे पोनी का जो हेयर होगा उसके अंदर से हम लेयर लेंगे तो वो ऊपर की तरफ रखेंगे और ऊपर का जो पोनी का लेयर लेंगे वो नीचे की तरफ रखेंगे। बेसिकली जैसे कि मैंने आपको बताया था क्रिस क्रॉस करना है, ऊपर का नीचे रखना है और नीचे का ऊपर रखना है, ठीक यही करना है। और लास्ट में रबर बैंड की हेल्प से करना है, उसको पोनी बनाना है। तो वो अभी आप देखेंगे वीडियो के अंदर। तो अभी हम यहाँ पे लेयर बना रहे हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ऊपर वाली पोनी का जो लेयर है वो नीचे की तरफ रख रहे हैं और नीचे वाली पोनी का लेयर जो है वो ऊपर की तरफ रख रहे हैं, ऐसे करना है। तो स्टेप बाय स्टेप जैसे कि आप देख पा रहे हैं ठीक ऐसे आप फॉलो करके आप ये हेयर स्टाइल बना सकते हैं। और दोस्तों हेयर स्टाइलिंग से रिलेटेड अगर आपको कुछ भी पूछना हो तो आप हमें व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। हमारा नंबर है double nine double one four one eight three four seven. और मुझे नहीं लगता कि ये हेयर स्टाइल आप बना नहीं पाएंगे, आप इजीली बना लेंगे ये हेयर स्टाइल। और जैसे जैसे इस वीडियो में बन, बताया गया है ठीक ऐसे ही आपको फॉलो करना है। अगर आप ठीक ऐसे ही आप फॉलो करेंगे तो ये hair style I am sure आप ये हेयर स्टाइल बना पाएंगे। और जैसे कि आ, आप देख पा रहे हैं जो पोनी हमारी थी ठीक उसी के अंदर से ही ऊपर नीचे की जो दोनों पोनी थी उसी के अंदर से ही हम यहाँ पे लाइंस को क्रिएट कर रहे हैं। नीचे पोनी का ऊपर की तरफ लेके आ रहे हैं और ऊपर पोनी का नीचे की तरफ लेके आ रहे हैं। तो ये हमारा कंप्लीट हो गया। अब जो नीचे वाला सेक्शन है इसके अंदर हम रबर बैंड लगाएंगे। अब इसको हम यहाँ पे अच्छे से पोनी बना लेंगे और बिल्कुल भी टाइट नहीं करना है। अगर ज़्यादा टाइट कर लेंगे तो पुल आउट नहीं होगा, प्रॉब्लम होगी। तो आप हम क्या कर रहे हैं, पुल आउट कर रहे हैं।
जो लाइंस दिख रही है बेसिकली उसी को ही पकड़ के बाहर की तरफ निकाल रहे हैं। और टाइट होने पे ये अच्छे से नहीं निकल पाएगा, तो इस चीज़ का आप लोग ख़ास तौर पर ध्यान रखना कि ज़्यादा रबर बैंड को टाइट नहीं करना है। और लाइंस बनाने के बाद आप यहाँ पे स्ट्रॉन्ग हेयर स्प्रे ज़रूर यूज़ करना। स्ट्रॉन्ग हेयर स्प्रे जो मैं यूज़ कर रहा हूँ ये शॉस्को कंपनी का टाफ्ट हेयर स्प्रे है, फाइव नंबर होल्ड, तो ये यूज़ कर सकते हैं। और स्प्रे यूज़ करने के बाद दोस्तों आप रिक्रिएट ज़रूर करना, जैसे कि अभी आप देख पा रहे हैं फिंगर टिप का इस्तेमाल करते हुए यहाँ पे हम रिक्रिएट कर रहे हैं। तो ऐसे ज़रूर करना ताकि जो लाइन्स है वो और भी ज़्यादा शार्प हो जाए और स्प्रे भी अच्छे से वर्क करे हमारा। तो ऐसे ही आप यहाँ पे रिक्रिएट करेंगे। अब हमारा ये लास्ट सेक्शन रह गया है, तो अब हम यहाँ पे दोबारा से पोनी बना लेते हैं। तो अब हम हमने यहाँ पे पोनी बना लिया और इसके अंदर भी ठीक ऐसे ही लाइंस बनाएंगे जैसे कि हमने पहले बनाया हुआ था ऊपर सेक्शन में। और इसके अंदर भी स्प्रे यूज़ करेंगे लाइंस बनाने के बाद। तो दोस्तों आशा करता हूँ अभी तक तो आप अच्छे से समझ पाए होंगे, और समझ आया है तो नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, और कुछ समझ नहीं आया तो भी मुझे कमेंट करके बताइएगा, ताकि अगली वीडियो में मैं कोशिश करूं कि उसका आपको आंसर दूं, या फिर आपके कमेंट सेक्शन में मैं आपको आंसर दूं। और दोबारा से हम वही कर रहे हैं जैसे कि हमने पहले बताया था, नीचे पोनी से जो सेक्शन लेंगे, जो लेयर लेंगे वो ऊपर की तरफ रखेंगे, और जो ऊपर पोनी का जो लेयर लेंगे वो नीचे की तरफ रखेंगे। स्टेप बाय स्टेप आप यही करते जाएंगे। और दोस्तों जैसे कि मैं आ, मैंने अभी आपको बताया कि मैं शॉस्को कंपनी का टाफ्ट हेयर स्प्रे यूज़ करता हूँ फाइव नंबर होल्ड। तो आप कौन सी कंपनी का स्प्रे यूज़ करते हैं, कौन से लेवल का स्प्रे यूज़ करते हैं? जैसे कि मैं फाइव फाइव नंबर लेवल का स्प्रे यूज़ करता हूँ, तो आप कौन से लेवल का स्प्रे यूज़ करते हैं नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। और प्रैक्टिस ज़रूर करिएगा दोस्तों, प्रैक्टिस करेंगे तो I am sure ये हेयर स्टाइल ज़रूर बन जाएगा। और अगर नहीं बन पा रहा है, कुछ प्रॉब्लम हो रही है, तो उसके लिए भी मैं आप सभी के लिए बैठा हुआ हूँ, तो आप मेरे को व्हाट्सअप करके भी पूछ सकते हैं। उसके बाद से हम यहाँ पे दोबारा से यहाँ पे रबर बैंड की हेल्प से यहाँ पे पोनी बना रहे हैं। तो ये पोनी बना लिया है और दोबारा से हम यहाँ पे लाइंस बनाएंगे।
तो ऐसे लाइंस बना लेना है। ईजिली इसके अंदर आपको लाइंस दिखाई देंगी, बस उसको क्या करना है, पुल आउट करना है, बाहर की तरफ निकालना है, जिससे कि अभी आप देख पा रहे हैं। ठीक ऐसे ही बाहर की तरफ निकालेंगे, ईजिली ये स्टाइल बन जाएगा। और दोस्तों अगर वीडियो में कुछ समझ नहीं आया तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बता के इन्फॉर्म करिएगा कि आपको कोई चीज़ समझ नहीं आई है, तो व्हाट्सअप भी कर सकते हैं। और दोस्तों हमारे सिखाने का तरीका आपको कैसा लगता है वो भी आप नीचे कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइएगा। और दोस्तों फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी आप वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हैं। आप सभी को पता है यूट्यूब पे हमारी ओनली वीडियोस आते हैं, मगर फेसबुक और इंस्टाग्राम पे हमारी हेयर स्टाइलिंग के फ़ोटोज़, क्लासेस की अपडेट और भी बहुत सारी चीज़ें मैं अपलोड करता रहता हूँ, तो आप वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हैं। स्क्रीन पे नाम आ रहा है magic techniques by Chandra Prakash Patel, इसी नाम को आप सर्च बॉक्स में डाल के फॉलो कर सकते हैं। और दोस्तों इस चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं कर रखा है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिए और बेल का आइकन ज़रूर दबाइए ताकि मैं कोई नई वीडियो डालूँ तो आप तक सबसे पहले पहुँच जाए। और हमारा ये वीडियो कंप्लीट हो गया है दोस्तों, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी, कुछ सीखने को मिला है तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और स्प्रे आप कौन सा यूज़ करते हैं वो मुझे ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। Thank you very much.